नमस्कार साथियों, मैं हूँ प्रोफेसर भावना और मीडिया Dictionary में आप सभी का स्वागत है। एक युवा पत्रकार हैं, उनसे चर्चा हो रही थी मीडिया Dictionary को लेके, तो उन्होंने कहा कि मैम अभी आपने देखा होगा कि इस टाइम पे टूलकिट का जो मामला है वो काफ़ी गरमाया हुआ है और इसकी वजह से एक बार फिर से मीडिया मैनिपुलेशन जो टर्म है वो चर्चा में है, तो क्यों ना आप मीडिया Dictionary में पहले इसे डिफाइन करें। मैंने सोचा आइडिया अच्छा है, तो इसी वजह से आज हम मीडिया मैनिपुलेशन पर बात करेंगे और ये मीडिया Dictionary का टर्म नंबर 65 है। मैनिपुलेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बेजा फायदा उठाना या अपने लाभ के लिए किसी भी चीज़ में बड़ी होशियारी से फेरबदल कर देना। और ये खेल जो है मीडिया में भी खूब होता रहा है और आज से नहीं, मीडिया मैनिपुलेशन बहुत लंबे समय से चलता आ रहा है, चाहे वो खबरों के साथ छेड़छाड़ हो, आंकड़ों के साथ छेड़छाड़ हो, या किसी के स्टेटमेंट्स जो होते हैं उनके साथ छेड़छाड़ हो, ऑडियो विजुअल्स के साथ छेड़छाड़ हो, एक तरफा स्टोरी हो, या फिर अगर जो पार्टिजन मीडिया की मैं बात करूं तो उनकी एडिटोरियल पॉलिसी से अगर कोई खबर मैच नहीं खाती है तो उन खबरों को या तो दबा देना हो या फिर उस खबर को कोई और रंग दे देना हो। तो ये सारी चीज़ें मीडिया में बहुत लंबे समय से होती चली आई हैं और इसके खिलाफ समय-समय पर आवाज़ भी उठती रही है, लेकिन वही ढाक के तीन पात वाली जो है वो स्थिति होती है। एक बार फिर से इस टूलकिट मामले की वजह से मीडिया मैनिपुलेशन चर्चा में है। तो मैं आपसे यही कहना चाह रही थी कि क्योंकि जो मीडिया है, मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की बात कर रही हूँ, उस पर कहीं ना कहीं दबाव जो है वो गवर्नमेंट का, ये जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स हैं या फिर जो आ, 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 कहते हैं पीआर एजेंसीज हैं, तो ये जो इनका दबाव है क्योंकि इनसे इनको एडवर्टीजमेंट मिलता है, तो ये कई बार मीडिया के नैरेटिव्स तय करते हैं। तो अगर हमें इस मीडिया मैनिपुलेशन के शिकार होने से बचना है तो हमको मीडिया लिट्रेट होना पड़ेगा। अब क्या है MediaLiteracy और हम कैसे हो सकते हैं मीडिया लिट्रेट, अगले टर्म में हम MediaLiteracy की बात करेंगे। और मीडिया लिट्रेट होकर ही हम इस लोकतंत्र में अपनी जो भागीदारी है उसको सुनिश्चित कर सकते हैं। तो अगर आपको मीडिया Dictionary का जो ये इनिशिएटिव है अच्छा लगता है, क्योंकि इसके ज़रिए मेरा एक छोटा सा प्रयास है कि हम लोग मीडिया को बेहतर ढंग से जानें, समझें, तो प्लीज़ आप मेरा साथ दीजिएगा और इन वीडियोस को और लोगों के साथ भी शेयर करें और मीडिया Dictionary चैनल को भी फॉलो करें। Thank you so much.